मंच पे बैठे हुए आम आदमी पार्टी के सभी ओदेदार और पंजाब के कोने कोने से आए हुए आज सभी भाईयों, बहनों, माताओं, बुजर्गों, बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमशकार, सब को मेरा प्रणाम दोस्तों अभी भगवन्त मानने मेरा दिल जीत लिया और मुझे लगता है केवल मेरा दिल नहीं जीता, भगवन्त मानने पूरे पंजाब का दिल जीत लिया नेता हो तो ऐसा हो, जो जनता के लिए किसी भी किस्म की कुर्बानी करने को तैयार हो आज की स्वार्थी दुनिया में जब एक आद्मी अपने माबाप के लिए कुछ नहीं करता, बच्चों के लिए कुछ नहीं करता ऐसी स्वार्थी दुनिया में इतना बड़ा संकल्प करना, ये कोई छोटी बात नहीं है कि एक जन्वरी के बाद से मैं दारू को हाथ नहीं लगाऊंगा ये बहुत बड़ी बात है दोस्तो भगवन्तमान पंजाब का एक बहुत बड़ा कलाकार हुआ करता था एक एक शोके हजारों हजारों रुपए लेता था पड़ी थी राजनीती में आने की कि वो राजनीती बात था, उसे लगा कि जिस पंजाब के लोगों की वज़े से आज वो इतना बड़ा कमा अगर पंजाब के लोग इतने दुख मेंढी आज नशे की वज़े से पंजाब दूब राए तो इसकी आत्मा ने कहा कि उसका कलाकार बने रहना ठीक नहीं है हजारो हजारो लाखो रुपई की आमदनी की केरियर छोड़के भगवन्तमान राजनीती में आया राजनीती में आने के बाद पिछले चुनाओं में बैट जो पीछे कुछ नहीं है कोई दिक्कत नहीं है बैठ जो बैठ जो पीछे कुछ नहीं हो रहा कुछ नहीं हो रहा बैठ जो पिछले पंजाब के चुनाओं में क्योंकि उनको लगए सुख्वीर सिंग्बादल दोशी है आज पंजाब में जो नशा है पंजाब की जो हालत है उसके लिए सुख्वीर सिंग्बादल दोशी है भगवंतमान आम आदमी पार्टी का बहुत बड़ा नेता है भगवंतमान कहता मेरे को इस सीट से टिकेट दो जिस सीट पे भगवंतमान हाथ रख देता वो उसको सीट मिलती वो चाहता अपने लिए सेफ सीट ले सकता था ऐसी सीट ले सकता था जहां से उसका जीतना पक्का हो लेकिन उसने का नहीं मैं सुखवीर सिंग बादल को हराऊंगा और पंजाब को सुखवीर सिंग बादल से मुक्त कराऊंगा ये छोटी बात नहीं है बहुत बड़ी बात है वो सुखवीर सिंग बादल के खिलाफ लड़े और अब सब को पता है अभी एक वीडियो थोड़े दिन पहले आई थी जिसमें पता चला कि अकाली दल और कॉंग्रेसियो दोनों ने मिलके भगवंतमान के खिलाफ शड्यंत्र रचा दोनों पार्टियां हिल गई थी भगवंतमान से दोनों पार्टियों ने मिलके शड्यंत्र रचा और दोनों पार्टियों ने मिलके भगवनतमान को हरा दिया आज भगवनतमान ने जो एलान किया है दोस्तों ये कोई छोटी बात नहीं है इतने सारे हजारों हजारों लोग है आज हम सब लोग अपनी मा की इजद करते हैं लेकिन हमारे मेंसे कितने लोग हैं जो अपनी मा के कहने से दारू छोड़ने के लिए हम सब लोग पंजाब की इजद करते हैं हम सब लोग अपने देश की इजद करते हैं लेकिन कितने लोग ऐसे हैं जो अपने पंजाब के खातिर अपने देश की खातिर दारू छोड़ने के लिए तैयार है भगवंतमान असली नेता है और आज मुझे कहते हुए बेहत गर्व ह कि भगवन्तमान आम आद्मी पार्टी का बड़ा नेता है दोस्ते तो एक बार जोरदार तालिया बजाके भगवन्तमान के इस संकल्प का आप समर्थन कीजिए अभी कुछ दिन पहले कुछ लोग आम आद्मी पार्टी को छोड़ के गए हमारे विरोधियों ने कहना चालू किया जाड़ू तीली तीली हो गई किसी माई के लाल की हिम्मत नहीं है इस देश के अंदर जो जाड़ू को तीली तीली कर दे इन्होंने कॉंग्रेस वालोंने बीजेपी वालोंने अकाली दल वालोंने पिछले पांच साल में पूरी जाड़ू को तीली तीली करने के लिए जान लगा ली पर उपर वाला हमारे साथ है रब हमारे साथ है किसी की हमत नहीं हैं मेरे उपर पिछले दो साल में चार बार हमले हुए हैं कभी सुना था मुख्य मंतरी के उपर हमला होता है चार बार बार मुख्यमंत्री के उपर हमला हुआ इन्होंने मरवाने की कोशिव दिल्ली सरकार को चलाने में नरेंद्र मोदी जी ने एड़ी चोटी लगा दी कि दिल्ली सरकार को चलने नहीं देंगे आप अखबार में पढ़ते होगे रोज अड़ चनड आते हैं हम स्कूल बनवाना चाहते हैं स्कूल नहीं बनाने देते हम अस्पताल बनाना चाहते हैं अस्पताल नहीं बनाने देते इन्होंने खूब अडचे नड़ाई लेकिन जाड़ू तीली तीली नहीं हुई हमने और दम लगा के काम किया और खूब काम करके दिखाया डटे हुए हम लड़ रहा है इन लोगों से लेकिन सारे एक साथ तो जो लोग छोड़ के गए हैं आम आदमी पार्टी वो आम आदमी पार्टी म कि उन्होंने पार्टी को तोड़ने की कोशिश की तो ऊपर वाले ने जाडू चला दी और सफाई कर दी सारे गंदे आदमी बाहर और भग्वंत मान जाजसे अच्छे अच्छे आदमी अंदर उपरवाला सफाई कर रहा है दोस्तों भगवान सफाई कर रहा है उपरवाल ने जाड़ू चलाई है जाड़ू तीली तीली नहीं हुई है जाड़ू से सफाई हुई है आम आदमी पर्टी की दोस्तों आज से दो साल पहले आप लोगों ने कैप्टेन साब को भारी बहुमत देखे जिताया था कैप्टेन साब ने अपने लड़के बेजे थे घर घर में मिर कोई आद है उनके लड़के आते थे कार्ड लेके एक कार्ड भरते थे बोले आपके घर में किसको नौकरी चाहिए उसका नाम भरते थे उसकी कॉलिंग कराते थे की नहीं कराते थे उन्होंने बोला मैं सारे बेरोजगारों को नौकरी दूँगा मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कैप्टेन साथ ने जिस जिसको नौकरी दी जरा हाथ खड़े करके बताओ जिसको नौकरी दी एक आदमी को नौकरी नी दी कैप्टेन साथ ने और जब उनका लड़के आते थे बोने 30 में कैप्टेन साहब के लड़के घर गर जाते थे कहते थे हम स्मार्ट फोन देंगे स्मार्ट फोन जिस जिसको स्मार्ट फोन मिला हाथ खड़े करके बताओ किस किस को स्मार्ट फोन दीया कैप्टेन साथ किसी को स्मार्ट फोन ने कैप्टेन साहब कहते थे मैं पेंशन पहले मुख्य मंत्री बन गए आज पूरे पंजाब के युवा दर-दर की ठोकरे खा रहे हैं नोकरी के लिए दर-दर की ठोकरे खा रहे हैं नोकरी ढूंड रहे हैं और सबसे ज्यादा दुखी हैं दलित समाज के लोग, पिछडे समाज के लोग, S.C. दुखी हैं, B.C. दुखी हैं, गरीब लोग हैं, गरीबों के बच्चों को ज़्यादा नौकरी की जरूरत होती है कैप्टन साहब ने सबसे बड़ा धोखा दिया दलितों को और पिछडों को दोस्तों, अभी मैंने अख़बार में पढ़ा, कैप्टन साहब सरकारी अस्पताल भी अब प्राइवेट पार्टियों को बेच रहे हैं, सारे सरकारी स्कूल, कैप्टन साहब नहीं होजना बना मुख्यमंत्री किस बात क्यों जब सारी सरकार प्राइवेट कमपनियों को चले चली जाएगी तो फिर मुख्यमंत्री किस बात क्यों दोस्तों, दिल्ली के अंदर, जब हमारी सरकार बनी थी, दिल्ली में भी दलितों की बहुत बुरी हालत थी, SCE, BC, इन सब की बहुत बु पाई नहीं होती थी सरकारी स्कूलों का बुरा हाल था सरकारी स्कूल खंडर बने पड़े थे और फिर हमारे इस मनीश सिसोधिया ने मनीश जी ज़रा खड़े हो जाई है यह हमारा पागल शिक्षा मंत्री है हमारे मनीश सिसोधिया जी ने रात दिन मेहनत करके सरकारी स्कूलों का काया पलट कर दिया आप मेंसे किस किस को पताए दिल्ली के सरकारी स्कूल अच्छे हो गए जड़ा हाथ खड़े करके बताओ सरकारी स्कूलों का काया पलट कर दिया आज दिल्ली में हमारे दलित समाज के लोग पिछड़े समाज के लोग S.C. समाज के लोग B.C. समाज के लोग उनके बच्चे आज शानदार सरकारी स्कूलों में जाते हैं ऐसे स्कूलों में जाते हैं जिसके अंदर स्विमिंग पूल है, जिसके अंदर लिफ्टें लगी हुई हैं, जिनके अंदर जिम हैं, ओडिटोरियम हैं, शांदार एर कंडिशन्ड है सरकारी स्कूलों के अंदर, ऐसे स्कूलों में हमारे गरीब S.C. B.C. दलित और पिछड़े समाज के बच्चे पढ़ते पहले सरकारी स्कुलों में हमारे गरीब समाज के पिछड़े समाज के दलित समाज के बच्चे फेल हुआ करते थे 40% से भी कम नतीजे आया करते थे इस मनीज सिसोदिया की मेहनत की वज़े से पिछले साल हमारे दलित और पिछड़े समाज के बच्चों के 90% से ज़्यादा नमबर आए 90% से ज़्यादा पास आए 90% से ज़्यादा बच्चे बच्चे बच्चों के दोस्टे पिछड़े समाज के दलित जाता था वो सरकारी अस्पताल में लेके जाते थे सरकारी अस्पतालों का बुरा हाल था सरकारी अस्पतालों में कोई दवाई नहीं मिलती थी कोई ड़क्टर नहीं आता था कोई ओपरेशन नहीं होता था आज चार साल के अंदर दिल्ली सरकार के सारे सरकारी अस्पताल एर कंडिशन कर दिये सारे डाक्टर टाइम पे आते हैं सारी दवाईयां फ्री सारे टेस्ट फ्री सारा इलाज फ्री भगवान न कोई घर कोई बिमार के आज़े अगर किसी कि आज़े हमारे दलिट समाज के बच्चे पिट्ट समाज पैसा नहीं होता था, बड़े इंटेलिजेंट बच्चे हुआ करते थे, बार वी के बाद, ग्रैजुएशन के बाद, वो कम्पिटिशन के एक्जाम देते थे, इनके एक्जाम में आजकल बड़ी-बड़ी कोचिंग के पास पैसा नहीं होता था, अब दिल्ली सरकार ने पैका खर्चाओ, दिल्ली सरकार सारा पैसा मुफ्त देती है, दलित समाज के बच्चे बड़े हो के इंजीनियर बनेंगे, डाक्टर बनेंगे, एड़ोकेट बनेंगे, और अपने माबाप का नाम रोशन करेंगे, और अपने माबाप को आख बढ़ाएंगे, खुशी है, हमारे हरपाल चीमा जी एड़ेट हैं, दलित समाज से आते हैं, आज आम लीडरों के बड़ाएंगे, प्रधान पक्षी पार्टी और बहुत शांदर काम कर रहे हैं वो, बुद्राम जी जो दलित समाज से आते हैं, आम आजमी पार्टी ने बुद्राम जी को अपनी पंजाब की कोर कमिटी, कोर कमिटी जो सबसे बड़ी कमिटी हमारी, उसका प्रधान हमने बुद्राम जी को बनाया है दोस्तों, आज सादू सिंग जी जो दलिट समाज से आते हैं हमने अपने पूरे देश की जो पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी है सबसे आमाजमी पार्टी की टॉप की कमिटी है उसके मेंबर सादू सिंग जी है चीमा साब एड़ोकेट है बाबा साब अमबेड कर भी एडवोकेट थे आज चीमा साब बाबा साब अमबेड करके नक्षे कदम पे चलते हुए उनसे प्रेर ना लेते हुए असेंबली के अंदर विदान सबा के अंदर दलित समाज के पिछड़े समाज के गरीबों के सारे मुद्दे खुब डटके उठाते हैं और उनके मुद्दों के लिए लड़ते हैं दोस्तों आमादमी पार्टी लड़ती है अभी तीन महिने के बाद चुनावे और आप सब लोगों से मेरी अपील है आपने अकाली दल भी देख लिया आपने कॉंग्रेस भी देख ली पिछली बार चूक हो गई थी मेरे पास कई लोग आते हैं कहते हैं जी पता नहीं कैसे हो गया आमादमी पार्टी के तो सौ सीट आनी थी लेकिन दोस्तों ये कॉंग्रेस और अकाली दल ने मिलके शडियंत्र रचा था इस बार गलती मत कर देना सारे जने मिलके इस बार भगवनत मान के नेत्रत्व के अंदर 13 की 13 सीटे आमादमी पार्टी को आ जाएं आप लोग ने संसद में आज पंजाब के अंदर चार एंपी आमादमी पार्टी के हैं पांच एंपी कॉंग्रेस के हैं तीन एंपी अकाली दल के हैं और एक एंपी भीजेपी का है मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूँ आपने संसद में भगवनतमान के अलावा किसी को बोलते हुए नहीं देखा होगा कभी किसी कॉंग्रेस वाले को बोलते वे नहीं देखाओगा कभी बीजेपी वाले को बोलते वे नहीं देखाओगा दोस्तों आपकी आवाज के वल और के वलाम आदमी पार्टी के संसद उठाते हैं संसद के अंदर पंजाब के लोगों की बात के वलाम आदमी पार्टी के लोग उठाते हैं इस बार 13 की 13 स बोले सोनिहाल!